बिना धूब के हम आलू के पापड बनाना देखेंगे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ 24 गंटे के अंदर आप ये पापड बना कर अपनी फैमिली के साथ इंजोई कर सकते हैं बहुती क्रिस्पी एंड पतले पापड बने हैं ये देखा आपने ये देखें ये इतनी क्रिस्पी पापड बनका क्यार हुए हैं ऐसी और भी रेसिपीज देखने के लिए हमारे चैनल फूद्स लाइब को सब्सक्राइब करें साथ में घंटी का बटन जरूर दबाए आलू के पापड बनाने के लिए हमने आपर 500 ग्राम के करीब आलू को अच्छे से दो कर उबाल लिया है अब हम इने कद्दू कस करेंगे आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब ही आलू गरम हो तभी हमें कद्दू कस करना है ठंडे आलू क्रेट होने में मुश्किल आती है और गुट्लिया रह जाती है गुट्लिया रह जाने से आलू के पापड फ़र सकते हैं बनाते टाइम पापड वाला आलू खरीते टाइम इस बात की पहचान होनी चाहिए कि आलू थोड़ा सा चिपचिपा होना चाहिए उबालने के बाद यानि कि आपको पहाड़ी आलू बिल्कुल नहीं लेना है वरना वो बिखर जाता है और पापड बनने में मुश्किल आती है तो अब हमेसे थोड़ा सा मसल लेंगे 10 मिनिट के लिए जैसा कि हमाटे को मसलते हैं तो guys कभी कभी हम MPL app से एक गेम खेल लेते हैं अपना mood fresh करने के लिए आप भी गेम खेल सकते हैं अपना mood fresh करने के लिए साथ ही साथ इसे hero पैसे कमाने के लिए guys ये मेरा favorite game है आप इसमें और भी कई सारे options choose कर सकते हैं जैसे की chess, ludo, carom, etc अगर आप भी घर बैठे, गेम खेल कर पैसे कमाना चाहते हैं तो download कीजिए MPL app हमारे इस वीडियो के नीचे description box में MPL game का link available है आप ये game वहाँ से download करके install कर सकते हैं तो guys घर बैठे, गेम खेल कर पैसे कमानी की एक trusted app है आप इस पर trust कर सकते हैं, ये fake नहीं है क्योंकि इस app के brand investor है, हमारे जाने माने क्रिकेटर विराट कोली जैसे ही आप ये app डाउनलोड करते हैं, लॉग इन करते हैं, आपको मिलता है 10 रुपे का bonus गेम खेल कर कमाये गए पैसे, आप अपने Patreon एकाउंट में direct transfer कर सकते हैं, बड़ी ही आसानी से तो share कीजे ये app अपने दोस्तों के साथ 10 मिनेट तक आलू मसलने के बाद हम इनमें ये मसाले आट करेंगे, जीरा, नमक और चिली फ्लेक्स हम यहाँ पर नमक बहुती कम एट करेंगे, और थोड़े से चिली फ्लेक्स और एक टेबल स्पून के करीब हरी धनिया को काट कर एट करेंगे तो हम यहाँ पर एक चोथाई चमच, क्यूमिन सीट्स यानि की जीरा और चिली प्लेक्स, हाफ टीजपून और नमक स्वात के नुसार थोड़ी सी हरीदन या एट कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और अगीन इसे मस लेंगे आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि नमक हमें आलू के ठंडे होने पर ही मिलाना है गरम आलू में नमक एट करने से आलू और ज़्यादा मौइस्ट हो जाएगा और पापड बनने में मुश्किल आएगी अब हम इसमें थोड़ा सा तेल लगाएंगे और एक जगे खटा कर लेंगे आलू और फिर इसके चुटे चुटे बाल्स तोड़ेंगे जितने भी बड़े पापड आपको बनाने हैं उतने साइस के बाल्स आप तोड़ ले आलू के बॉल्स दोड़ने के पहले हाथों में थोड़ा सा रिपारिणोय लगाएंगे ताकि आलू हाथों में चिपके नहीं और बॉल्स बनाने में सुविधा हो तो सारी बॉल्स हम बना कर पहले ही रेडी कर लेंगे ताकि बाद में पापड बनाने में हमें easy हो तो इस तरीके से सारी बॉल्स हमने ready कर ली हैं ये देखें तो हमने आपर medium size से भी थोड़े छोटे बॉल्स लिये हैं हमने आपर आलो के पापड खेलाने के लिए कुछ fridge mats लिये हैं ये मैंने अच्छे से wash करके सुखा लिये हैं और मैं इन पर ही आलो के पापड बनाकर डालूँगी ये फ्रिज मैट इस्तेमाल करने के दो reasons हैं पहला कि मैं ये पापड बिना धूप के बनाने वाली हूँ इसे मैं इने उठा कर आसानी से फैन के नीचे ले जा सकती हूँ या फिर आपको अगर धूप से अलर्जी है तो आप छाया में पापड बनाकर इने धूप में ले जा सकते हैं और दूसरा ये plastic material है आप इस पर पापड डालेंगे तो इसली ये पलरट जाएंगे आपके पास अगर plastic sheet है तो आप उस पर भी बना सकते हैं डारेक्ट फैन के नीचे पापड बनाने के लिए हमें इस्तेमाल होगा थोड़ा सा तील और एक ये plastic sheet ये plastic sheet आप कोई भी ले सकते हैं ये sheet पे थोड़ा सा oil लगा देंगे दुनों तरब ताकि पापड बनाने में ये चिपके नहीं और एक बार तेल लगा कर आप 4-5 बार पापड बना सकते हैं बिना कोई oil लगाए तो अब हम इसमें आलू का एक पेड़ा रखेंगे दूसरे side से इसे cover कर देंगे आलू के पापड बनाने के लिए मैं यहाँ पर आपको 4-5 तरीके दिखाऊंगी पहला ये मैं एक plate ले रहे हूं steel की flat है पीछे से इससे press करेंगे आलू के इस पेड़े को थोड़ा सा दबाएंगे और ये अपना shape ले लेगा अगर थोड़ा सा मोटा रह जाता बीच से तो आप प्रेस कर दे अपनी उंगलियों से और ये देखें इस तरीके से हमें आहिस्ता से खोलना है और plastic sheet या फिर fridge mat पे हम इस तरीके से इसे डाल देंगे थोड़ा सा इस तरीके से दबाते हुए polythene sheet हटा लेनी है इसी तरीके से हम दूसरा पेड़ा भी रख कर ये हम कटूरी ले रहे हैं बोल आप इस तरीके का कोई भी कटूरा ले सकते हैं और इससे इस तरीके से दबाएंगे जिससे अपना shape ले लेगा और ये हमारा पापर त्यार है इससे भी हम इस तरीके से फेलाएंगे ये देखें gauche से आयस्ता से निकालेंगे पापट बनाने के लिए हम को बड़ा प्लेट भी ले सकते हैं इस तरीके का और इसे pressure भी कम लगता है और हलका सा प्रेस करने पे ये अपना shape ले लेता है और काफी पतले और crispy पापट बनकर त्यार होते हैं ये देखें ये इतना अच्छा पापट बनकर त्यार हुआ है और इसे भी हम फिला देंगे अब हम देखेंगे चौथा तरीका इस तरीके से बॉल को रखेंगे यालू की और उपर से हम अपने हाथों से इसे फिलाएंगे इस तरीके से ये देखें इसे आप जज नहीं कर सकते कि आपने किसी चीज से बना है अपने हाथों से एकदम गोल पापड और पतला पापड बनकर त्यार हुआ है इस तरीके से हम दूसरा भी देखेंगे यह देखें इस तरीके से आपको रखना है और अपने हाथों से इस तरीके से प्रेस करके उंगलियों से अपने फैला देना है एकदम गोल पापड बनकर त्यार हुआ है इजी है आप इस तरीके से भी पापड बना सकते हैं चौथा तरीका है ये रोटी मेकर इससे आप रोटी पूड़ी कुछ भी बना सकते हैं तो हम इसे यूज़ करेंगे पापड बनाने के लिए इस पर शीट रखेंगे इस तरीके से और ओल लगी होनी शीट होनी चाहिए इसके उपर हम एक आलो का बॉल रखेंगे और सेम तरीका इस तरीके से प्रेस करेंगे और ये बस पापड बनकर रेडी यह भी बहुत इजी तरीका है यह देखें एकदम पतला पापड बनकर त्यार हुआ है इससे भी तो दूसरा भी देख लें इस तरीके से बनाएंगे बहुत ही कम प्रेशर में यह बनकर त्यार हो जाता है पापड सुखाने है उसी शीट पे थोड़ा सा ओयल लगाएं बॉल रखें और उपर से प्लास्टिक शीट और किसी चीज से प्रेशर दे इस तरीके से और पापड हमारा बनकर त्यार है यह देखें हाथों से थोड़ा सा इविन कर दे यह मेरा फेवरेट तरीका है पापड तो यह पापड अब हम सूखने के लिए छोड़ देंगे फैन के नीचे 24 गंटे के अंदर अंदर यह पापड सूख कर रेडी हो चुके हैं तलने के लिए तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़ूरत नहीं है अगर आपके घरों में दूप नहीं आती तो आप इस तरीके से बनाएं और इंज्याए कर सकते हैं आलो के क्रिस्पी टेस्टी पापड अभी तलने के लिए रेडी हैं आप देख पा रहे होंगे इनका टेक्शर इतने ट्रांस्पेरेंट और पतले पापड बनकर त्यार हुए हैं यह देखें एक किस तरीके से फूल जाते हैं डालते ही तेल में यह पहचान है अच्छे पापड की कि तेल में डालते ही यह साइज में थोड़े से बड़े हो जाते हैं इसका मतलब यह बहुत ही अच्छे पापड बनकर त्यार हुए हैं इतने क्रिस्पी और क्रुंची पापड बनकर रेडी हुए हैं यह देखें इनके आवाज मैं इने तोड़कर दिखाती हूँ इतने क्रंची एंड क्रिस्पी पापड बनकर रेडी हुए हैं वो पिसे 24 गंटों के अंदर बिना किसी दूप के तो गैस अगर आपके रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजे शेयर कीजे और अगर आप नए है मेरे चैनल पर और इस तरकी की और भी रेसिपी आगे भी देखना चाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे साथ में घंटी का बटन जरूर दबाएं